अस्सलाम वालेकुम hey viewers, welcome to my YouTube channel Celebs World. आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Sadaf Kanwal कैसी बनी ज़ीरो से हीरोइन, और हम ये भी बताएंगे कि Sadaf Kanwal हुई कैसी इतनी खूबसूरत, पहले कैसी थी और अब कैसी हो गई हैं, ये सब भी आपको पता चलेगा हमारी इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा जान लेते हैं Sadaf Kanwal के बारे में। Sadaf Kanwal एक फ़ेमस पाकिस्तानी मॉडल हैं, उसके साथ साथ ये ड्रामा में भी आई हैं नज़र, और उसके साथ बालू माही मूवी में भी इनका किरदार था। Sadaf Kanwal Pakistan की टॉप मॉडल में शामिल हैं। उनकी शादी हुई है शहरोज़ सब्ज़वारी के साथ। शहरोज़ सब्ज़वारी की दूसरी शादी थी Sadaf Kanwal के साथ। उनकी पहली शादी थी सायरा यूसुफ के साथ, जिन्हें उन्होंने डाइवोर्स दे दी थी और अपनी मोहब्बत की कहानी शुरू की थी Sadaf Kanwal के साथ। Sadaf Kanwal ने अपनी इंस्टाग्राम पे शेयर की थी कुछ अपनी पुरानी तस्वीर। जी हाँ, जब वो अपने स्ट्रगलिंग दौर से गुजर रही थी, उनका स्टार्ट था मॉडलिंग करियर में। वो ऐसी तस्वीर हैं कि आप देखकर हैरान रह जाएंगे। आप देख सकती हैं कि वो कैसी लग रही थी, उन्होंने अपने आप को कितना ग्रूम कर लिया है। इवन उनका कलर भी था नॉर्मल, लेकिन अब काफ़ी नज़र आता है फेयर। इसके पीछे क्या वजह थी? कुछ लोगों का ये भी कहना है कि उन्होंने इंजेक्शन लगवाए हैं वाइटनिंग के, बट इसके साथ साथ याद रहे वो एक मॉडल है तो वो फेशियल्स वगैरह भी यूज़ करती हैं। Sadaf Kanwal आए दिन इंस्टाग्राम पे अपनी नई नई तस्वीर शेयर करती हैं, अपने नए नए फ़ोटोशूट्स भी। लेकिन आज उन्होंने अब उन्होंने शेयर की थी अपनी पुरानी तस्वीर, जिसे लोगों ने तनकीद का निशाना बनाया। लोगों ने बहुत कुछ कहा उनके बारे में, ये भी कहा कि आप कैसी थी पहले, क्या इंसान को शोबिज़ इंडस्ट्री इतना बदल देता है कि आप इस कदर हसीन हो गई हैं। Sadaf Sadaf Kanwal को फैशन आइकन भी कहा जाता है। उसके अलावा शहरोज़ सब्ज़वारी के साथ इनकी शादी हुई है। शहरोज़ सब्ज़वारी की बेटी उनके साथ ही रहती है। अल्लाह हाफिज़।